हमारा नेक्स्ट टॉपिक है PROTEIN SYNTHESIS। इसमें प्रोटीन का फॉर्मेशन होगा और उसमें कौन-कौन सी प्रोसेस इन्वॉल्व होगी वो आज हम देखेंगे। तो जब प्रोटीन बनता है तो सबसे पहले क्या होता है, डीएनए से आरएनए बनता है और फिर उस आरएनए से क्या बनता है, प्रोटीन का फॉर्मेशन होता है। तो ये जो इंफॉर्मेशन फ्लो हो रही है पहले डीएनए से, डीएनए से आरएनए में और आरएनए से प्रोटीन में, उसको अपन सेंट्रल डोगमा बोलते हैं। तो इसमें जो पहले डीएनए से आरएनए बनता है उस प्रोसेस को TRANSCRIPTION बोलते हैं और आरएनए से प्रोटीन के बनने की प्रोसेस को ट्रांसलेशन बोलते हैं। और ये डीएनए से आरएनए कहाँ बनता है, न्यूक्लियस में बनता है और फिर ये न्यूक्लियस से आरएनए बाहर निकल के कहाँ आ जाता है, साइटोप्लाज्म में आ जाता है और फिर वहाँ क्या होता है, राइबोसोम प्रेजेंट होता है, तो उसकी हेल्प से क्या हो जाता है, प्रोटीन का सिंथेसिस हो जाता है। तो ये अपन ने ओवरव्यू देखा कि प्रोटीन का सिंथेसिस कैसे होता है। डीएनए से पहले आरएनए बनेगा न्यूक्लियस में, उस प्रोसेस को TRANSCRIPTION बोलते हैं, फिर आरएनए से प्रोटीन का फॉर्मेशन होगा, इस प्रोसेस को ट्रांसलेशन बोलते हैं और ये प्रोसेस आरएनए साइटोप्लाज्म में आ जाएगा और राइबोसोम के साथ अटैच होकर प्रोटीन का फॉर्मेशन करेगा। तो इस पूरी प्रोसेस को जिसमें फ्लो हो रहा है इन्फॉर्मेशन का आरएनए, डीएनए और प्रोटीन के बीच में, इसको सेंट्रल डोगमा बोलते हैं। तो आइए TRANSCRIPTION की प्रोसेस देखते हैं। ट्रांसक्रिप-, TRANSCRIPTION की प्रोसेस में क्या होगा, डीएनए टेम्पलेट पे क्या बनेगा, एमआरएनए बनेगा और ये प्रोसेस कहाँ होगी, न्यूक्लियस में होगी। इस प्रोसेस को अपन क्या बोलते हैं, TRANSCRIPTION बोलते हैं। और अपन को पता है कि डीएनए का जो सेगमेंट होता है वो बहुत बड़ा होता है और वो जो पार्टिकुलर सेगमेंट जहाँ पे TRANSCRIPTION होगा उसको क्या बोलते हैं, सिस्ट्रॉन बोलते हैं। जैसे ये डीएनए का स्ट्रक्चर क्या होता है, डबल हेलिकल होता है। तो इसमें ये जो पूरे, पूरे डीएनए में तो TRANSCRIPTION होना नहीं, एक पार्टिकुलर सेगमेंट, एक पार्टिकुलर टुकड़ा होगा डीएनए का जहाँ पे TRANSCRIPTION होगा। तो मान लीजिए कि ये टुकड़ा है जहाँ पे TRANSCRIPTION होना है, तो इसको क्या बोलेंगे, सिस्ट्रॉन बोलेंगे। सिस्ट्रॉन क्या होता है, वो पार्टिकुलर सेगमेंट डीएनए का जहाँ पे TRANSCRIPTION प्रोसेस होनी है। और ये जो प्रोकैरियोट्स होते हैं उनमें ये जो सिस्ट्रॉन होता है वो क्या होता है, पॉलीसिस्ट्रॉनिक होते हैं। और यूकैरियोट्स क्या होते हैं, मोनोसिस्ट्रॉनिक होते हैं। उनमें सिर्फ एक ही सिस्ट्रॉन प्रेजेंट होता है, बल्कि प्रोकैरियोट्स में क्या होते हैं, बहुत सारे सिस्ट्रॉन प्रेजेंट होते हैं, क्योंकि वहाँ पे जो एमआरएनए होता है वो एक से ज़्यादा जीन की इंफॉर्मेशन कैरी करता है। इसलिए प्रोकैरियोट्स में जो सिस्ट्रॉन हो, बहुत सारी जगह, बहुत सारे टुकड़े प्रेजेंट होते हैं डीएनए पे जहाँ TRANSCRIPTION हो सकता है, बट यूकैरियोट्स में सिर्फ एक सिस्ट्रॉन प्रेजेंट होता है। अब अपन देखते हैं कि सिस्ट्रॉन के लिए हमें क्या क्या, हम, हमें TRANSCRIPTION करवाने के लिए क्या क्या चाहिए। तो TRANSCRIPTION के लिए हमें एक तो TRANSCRIPTION यूनिट चाहिए और हमें एक एंजाइम चाहिए जो ये TRANSCRIPTION करवाएगा। तो वो एंजाइम का नाम क्या है, आरएनए पॉलीमरेज एंजाइम। तो हमें TRANSCRIPTION के लिए क्या क्या चाहिए, एक तो TRANSCRIPTION यूनिट चाहिए और एक आरएनए पॉलीमरेज एंजाइम चाहिए।
ये डीएनए के जैसे दो स्ट्रैंड हैं, ये थर्ड एंड ये फिफ्थ एंड फिफ्थ प्राइम, ये फिफ्थ प्राइम, ये थर्ड प्राइम। ये क्या है, डीएनए के दो स्ट्रैंड्स हैं जहाँ पे TRANSCRIPTION होनी है। तो TRANSCRIPTION यूनिट में क्या होगा, ये जो डीएनए का स्ट्रैंड है वहाँ पे एक क्या प्रेजेंट होगा, प्रोमोटर प्रेजेंट होगा। ये क्या है, प्रोमोटर है। और यहाँ पे एंड पे क्या होगा, एक टर्मिनेटर प्रेजेंट होगा। ये क्या है, टर्मिनेटर है। और ये दो क्या है, डीएनए की स्ट्रैंड है। ये प्रोमोटर और टर्मिनेटर के बीच में क्या होगा, स्ट्रक्चरल जीन प्रेजेंट होगा। और ये जो स्ट्रैंड है थ्री फाइव डायरेक्शन की, उसको अपन क्या बोलेंगे, टेम्पलेट स्ट्रैंड बोलेंगे। और इसके ऑपोजिट वाले स्ट्रैंड को अपन क्या बोलेंगे, कोडिंग स्ट्रैंड बोलेंगे। और कोडिंग स्ट्रैंड का दूसरा नाम है सेंस स्ट्रैंड, इसको सेंस स्ट्रैंड भी बोलते हैं और टेम्पलेट स्ट्रैंड को एंटी सेंस स्ट्रैंड भी बोलते हैं। तो TRANSCRIPTION यूनिट का स्ट्रक्चर अपन देखते हैं। TRANSCRIPTION यूनिट में एक तो प्रोमोटर होता है स्टार्टिंग में, एक टर्मिनेटर होता है और इन दोनों के बीच में स्ट्रक्चरल जीन प्रेजेंट होता है। और ये जो थ्री फाइव डायरेक्शन वाली जो स्ट्रैंड है डीएनए की, उसको टेम्पलेट स्ट्रैंड बोलते हैं या एंटी सेंस स्ट्रैंड भी बोलते हैं। और उसके ऑपोजिट वाली जो स्ट्रैंड है उसको कोडिंग स्ट्रैंड या सेंस स्ट्रैंड भी बोलेंगे। और यहाँ प्रोमोटर पे क्या होते हैं, कुछ यहाँ प्रोमोटर पे क्या होगा, कुछ रेगुलेटर जीन्स होते हैं जो TRANSCRIPTION को रेगुलेट करेंगे, कुछ ऑपरेटर जीन्स प्रेजेंट होते हैं यहाँ पे। और जो आरएनए पॉलीमरेज है वो कहाँ बाइंड होगा, प्रोमोटर पे होगा। तो यहाँ प्रोमोटर पे क्या होता है, आरएनए पॉलीमरेज बाइंडिंग साइट भी होती है और रेगुलेटर भी, रेगुलेटर जीन्स भी प्रेजेंट होते हैं और ऑपरेटर जीन्स भी प्रेजेंट होते हैं। तो ये हो गई अपनी TRANSCRIPTION यूनिट। प्रोमोटर होता है जिसपे आरएनए पॉलीमरेज आके बाइंड करेगा, कुछ रेगुलेटर जीन्स होती हैं, कुछ ऑपरेटर जीन्स होती हैं, टर्मिनेटर होता है और दो स्ट्रैंड होती है, टेम्पलेट स्ट्रैंड जिसको एंटी सेंस स्ट्रैंड भी बोलते हैं और कोडिंग स्ट्रैंड जिसको सेंस स्ट्रैंड भी बोलते हैं। इसकी डायरेक्शन क्या होती है, फाइव थ्री डायरेक्शन होती है। तो ये हमने TRANSCRIPTION यूनिट देख ली। अभी हम R N next TRANSCRIPTION unit देखने के बाद में हम आरएनए पॉलीमरेज को देखते हैं। आरएनए पॉलीमरेज क्या है, वो एंजाइम है जो TRANSCRIPTION में हेल्प करेगा। तो आरएनए पॉलीमरेज प्रोकैरियोट्स और यूकैरियोट्स में अलग-अलग होता है। तो हम देखते हैं कि आरएनए पॉलीमरेज प्रोकैरियोट्स में कैसा होता है। प्रोकैरियोट्स में जो आरएनए पॉलीमरेज होगा वो ए के टाइप का होगा और इसमें क्या-क्या होगा, एक तो सिग्मा फैक्टर प्रेजेंट होगा जिसका सिंबल ये है, और एक क्या होगा, कोर एंजाइम प्रेजेंट होगा। और इन दोनों को मिला के अपन क्या बोलते हैं, होलो एंजाइम बोलते हैं। होलो एंजाइम में क्या होंगे, कोर एंजाइम्स प्रेजेंट होंगे plus sigma factors present. Core enzyme में कितने टाइप के होते हैं, beta, beta dash, alpha, alpha dash और ओमेगा, पांच तरह के कोर एंजाइम्स होते हैं। तो प्रोकैरियोट्स में अपन ने देखा जो आरएनए पॉलीमरेज होता है वो सिर्फ एक टाइप का होता है, उसमें सिग्मा फैक्टर होते हैं और कोर एंजाइम्स होते हैं। पांच तरह के कोर एंजाइम होते हैं, beta, beta dash, alpha, alpha dash और ओमेगा। ये अपन ने प्रोकैरियोट्स का आरएनए पॉलीमरेज देख लिया। अब अपन यूकैरियोट्स का आरएनए पॉलीमरेज देखते हैं। यूकैरियोट्स में जो आरएनए पॉलीमरेज होता है वो तीन तरह का होता है, आरएनए पॉलीमरेज वन, आरएनए पॉलीमरेज टू और आरएनए पॉलीमरेज थ्री। जो आरएनए पॉलीमरेज वन है वो क्या करेगा, आरआरएनए का सिंथेसिस करेगा, और आरएनए पॉलीमरेज टू है वो एमआरएनए का सिंथेसिस करेगा, और आरएनए पॉलीमरेज थ्री है वो टीआरएनए का सिंथेसिस करेगा। तो अपन ने देखी यूकैरियोट्स में तीन तरह के आरएनए पॉलीमरेज है, वन वाला आरआरएनए का सिंथेसिस करेगा, टू वाला एमआरएनए का सिंथेसिस करेगा और तीन वाला टीआरएनए का सिंथेसिस करेगा। तो अभी अपन को एमआरएनए का सिंथेसिस करवाना है, तो बेसिकली जहाँ भी अपन आरएनए पॉलीमरेज की बात करेंगे तो वो कौन सा पॉलीमरेज होगा, आरएनए पॉलीमरेज सेकेंड होगा। तो ये अपन ने देख लिया कि TRANSCRIPTION के लिए अपन को किस किस की रिक्वायरमेंट थी। एक तो TRANSCRIPTION यूनिट की, उसका स्ट्रक्चर देख लिया, उसमें प्रमोटर होता है और एक टर्मिनेटर होता है और स्ट्रक्चरल जीन होता है। फिर आरएनए पॉलीमरेज प्रोकैरियोट्स में देखा एक टाइप का होता है जिसमें सिग्मा फैक्टर और कोर एंजाइम्स होते हैं। फिर यूकैरियोट्स में देखा तीन तरह के होते हैं, और बेसिकली अपन जो भी आरएनए पॉलीमरेज की बात करते हैं यूकैरियोट्स में वो कौन से टाइप का होता है, सेकंड टाइप का होता है। अब अपन मैकेनिज्म देखेंगे कि TRANSCRIPTION का मैकेनिज्म कैसे होता है। इसमें तीन स्टेप्स होते हैं, इनिशिएशन, इलोंगेशन और टर्मिनेशन।